नमस्कार, आइए हमारे सामने एक हॉरोस्कोप है। 1960 में इनका जन्म हुआ है और लगभग 60 वर्ष की इनकी उम्र के आसपास ये चल रहे हैं। हॉरोस्कोप की शुरुआत में सबसे पहले हम लगन से शुरुआत करते हैं। ये इनका लगन है मीन, 12 नंबर की राशि मीन लगन, स्वामी बृहस्पति, और जन्म की राशि सिंह राशि, स्वामी सूर्य। लगन में केतु बैठा हुआ है, एकमात्र ग्रह केतु लगन में है। ऐसा कहा जाता है जलीय तत्व की राशि मोक्ष त्रिकोण की राशि में यदि केतु होता है तो ये थोड़ा सा स्वभाव में तो व्यक्ति को जिद्दी बना देता है, यानी उसके मन में किसी चीज़ की प्राप्ति के लिए इच्छाएं बहुत तेज़ी से जागृत हो जाती हैं। लेकिन साथ ही साथ ये मोक्ष त्रिकोण भी है, यानी व्यक्ति धर्म कर्म के कार्यों में भी अपने जीवन में इन्वेस्ट करता है, पैसा खर्च करता है, दान में, धर्म में, ट्रस्ट में, मंदिर में। साथ ही साथ क्योंकि केतु एक मोक्षकारी ग्रह कहलाता है तो शास्त्र कहता है कि ऐसे व्यक्ति का जो जन्म पृथ्वी पर हुआ है ये इनके लिए एक अंतिम जन्म है, यानी अंतिम योनि है। इसके बाद ये इस बंधन से मुक्त हो जाएंगे। लग्नेश जो बृहस्पति है नौवें घर में बैठा है, नवम भाव भाग्य स्थान है, और नौवें घर का जो मालिक है मंगल, वो दशम स्थान में बैठकर देख रहा है लगन को वापस, यानी लग्नेश का नवम में आना व्यक्ति भाग्यशाली है, नवमेश का लगन को देखना व्यक्ति भाग्यशाली है, और नवमेश नवम भाव में बैठ के बृहस्पति की दृष्टि भी लगन को है, यानी भाग्यशाली के ऊपर भाग्यशाली का योग ये अपने आप में अति सुंदर है। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, नौवें और दसवें घर के मालिक बृहस्पति और मंगल आपस में राशि परिवर्तन कर रहे हैं। जब इस प्रकार की स्थिति कहलाती है तो शास्त्र कहता है ये कर्माधिपति धर्माधिपति है, राजयोग है। इसका मतलब है व्यक्ति जहाँ भी जिस भी परिस्थिति में रहेगा उसको मान सम्मान, पैसा, इज्जत, प्रसिद्धि सब मिलेंगे, क्योंकि कभी-कभी ऐसे लोगों को जीवन में बहुत कम करने पर भी अधिक मिल जाता है। इसको कहते हैं भाग्यशाली होना। और जब जब ऐसी कंडीशन लग्न कुंडली में देखी गई है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को जीवन में बहुत अच्छे स्तर पर काम करने का मौका मिलता है। काम करने के साथ साथ काम करने के साथ साथ ऐसे लोगों को जीवन में पिता की तरफ से भी अच्छा खासा सहयोग प्राप्त होता है। ठीक है, अब बात करते हैं आपके <clears throat> दसवें घर की दसम भाव में बुध, शनि और मंगल है। बुध जो कि चतुर्थेश है, सप्तमेश है, दशम में बैठा है और इसको वापस देख रहा है, और मंगल भी साथ में है क्योंकि चौथा घर घर मकान जमीन जायदाद के लिए जाना गया, और साथ में मंगल भी हो तो ये एक बहुत पक्की सी बात हो गई। ऐसे व्यक्ति को जीवन में स्वयं के बल पर दो से तीन भवन का निर्माण वो करेगा, उनको इन चीज़ों की प्राप्तियां होंगी। उसके साथ साथ शनि भी यहाँ है जो कि द्वादशेश भी हैं तो एकादशेश भी हैं, यानी लाभ भी है तो घर से दूर जाके लाभ भी मिलेगा, यात्राएं करके लाभ मिलेगा, घर से दूर स्थानों से जुड़कर लाभ मिलेगा, साथ ही साथ जन्म स्थली से दूर भी व्यक्ति प्रॉपर्टी परचेज कर लेता है। चंद्रमा जब छठे घर में हो तो शास्त्र ने इसको थोड़ा सा नेगेटिव बताया है। वो इसलिए है कि जब चंद्रमा छठे घर में होता है तो व्यक्ति को लाइफ में थोड़ा मेहनत ज़्यादा कराता है। सिक्स हाउस का चंद्रमा ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता, इसको मेहनत कराने वाला ग्रह कहा गया कि ये ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत करा देता है। सूर्य जो कि एकादश में बैठे हैं अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शनि की राशि में सूर्य का होना और जो कि षष्ठेश भी है, पिता के सुख में थोड़ी सी कमी दर्शाता है। कभी-कभी ऐसे लोगों के पिता होते हुए भी वैचारिक मतभेदता दर्शाने वाली स्थिति रहती है। अब मैं बात करूंगा आपकी कुंडली में बृहस्पति की महादशा की। देखिए, बृहस्पति की महादशा 2007 से चली। बृहस्पति के बारे में मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि भी आपका बृहस्पति कितना ज़्यादा कैपेबल है आपको जीवन में कुछ देने के लिए। अब नवांश कुंडली में बृहस्पति धन कारक है। जब धन कारक बृहस्पति है तो ये बहुत अच्छा है। यहाँ भी इसने धन से संबंध बनाया, भाग्य से संबंध बनाया, लक्ष्मी त्रिकोण से संबंध बनाया। यहाँ ये अपनी राशि में बैठा, नवांश कुंडली बल देखने के लिए देखी जाती है। ये दशमांश है। दशमांश में बृहस्पति कर्म स्थान में है, भाग्य के मालिक होके फिर से भाग्य के मालिक के साथ मंगल के साथ एक्सचेंज कर रहे हैं। मंगल और बृहस्पति का दूसरा राशि परिवर्तन लगातार देखा गया है यहाँ पर। यहाँ भी देखिए मंगल बृहस्पति का राशि परिवर्तन है और यहाँ भी है। जब इस प्रकार की सिचुएशन हो तो जरूर बृहस्पति की दशा में व्यक्ति को बहुत बड़ी कुछ प्रसिद्धि या प्राप्तियां होंगी, या मैं ये कह सकता हूँ जीवन में बृहस्पति की दशा बहुत उत्तम दशाओं में से एक होगी। अब बृहस्पति चल रहे हैं 2007 से, यानी व्यक्ति को स्टेप बाय स्टेप प्रगति निश्चित मिलेगी।
अभी आप देखेंगे कि दो हज़ार ये अट्ठारह, तेईस जुलाई 2018 से बृहस्पति में जो चंद्रमा की दशा आपको आई, बृहस्पति तो अपने आप में ठीक है ही हैं, चंद्रमा को देखेंगे पंचमेश होके चंद्रमा छठे घर में है। पंचम भाव बुद्धि का है, पंचम भाव संतान का भी है। जब पंचम का मालिक छठे घर में हो तो संतान के प्रति चिंता दर्शती है, और ये छठे घर का मालिक जो सूर्य है वो यहाँ से बैठकर इस भाव को, पंचम को देख भी रहा है, इसको मंगल भी देख रहा है। इसका मतलब है चंद्रमा की दशा में आपको कुछ बीमारियां परेशान कर सकती हैं। वो बीमारियां रक्त संबंधित हो सकती हैं, वो बीमारियां आंखों से संबंधित हो सकती हैं, वो बीमारियां पेट से संबंधित हो सकती हैं। साथ ही साथ ये संतान के प्रति चिंता भी दर्शाने वाली स्थिति है कि भी व्यक्ति संतान को लेकर चिंतित रहता है। अब नवांश कुंडली में चंद्रमा छठे घर का मालिक पहुंच गया है भाग्य स्थान में, यानी यहाँ स्थिति कुछ बेहतर हुई है, लेकिन चंद्रमा फिर से षष्ठेश है, यानी बॉडी के अंदर बीमारी तो आई है। दशमांश में लग्नेश हुआ है और भाग्य स्थान में बैठा है, ये स्थिति अच्छी है, यानी प्रोफेशनली ये दशा ठीक है। अब 22 नवंबर 2019 से शुरू हुआ गुरु में मंगल। देखिए सर, गुरु में मंगल की दशा आपको पूरे 2020 तक चलेगी। ये वही गुरु मंगल हैं जो बार-बार राशि परिवर्तन कर रहे हैं, बार-बार कर्म से और भाग्य से संबंध बना रहे हैं। बिल्कुल पक्की सी बात है, लाइफ का यदि कोई बिग अचीवमेंट बाकी रह गया हो, कोई बड़ा प्रमोशन, कोई बड़ी तरक्की, कोई बड़ा सम्मान, कोई बड़ा कार्य अगर रह गया है तो निश्चिततः वो कार्य आपके निश्चित 2020 में होगा। ये समय आपकी लाइफ में बिग अपॉर्चुनिटीज़ के लिए जाना गया है। निश्चिततः आपको इस दौरान कुछ बड़ा प्राप्त होगा, क्योंकि नवंबर से लेके अक्टूबर 20, लगभग पूरे 20 तक मैं इसको कहूँगा। चंद्रमा सिंह राशि में, सिंह राशि से छठे घर में आ रहे हैं शनिदेव। दो प्रिंसिपल इस पर लागू होते हैं। सिंह राशि वाले जो पिछले ढाई वर्ष से जद्दोजहद में थे, उनको आगामी ढाई वर्ष बहुत सुनहरा, क्योंकि राशि से छठे घर का शनि जीवन में व्यक्ति को तरक्की देता है, शत्रुओं को मारता है, परेशानी से निकाल के लाता है। और महर्षि पराशर जी कहते हैं, जब जब जन्मकालीन सूर्य के ऊपर शनि का गोचर हो, ये प्रोफेशन के लिए अच्छा होता है। तो निश्चिततः 2020 भी क्या 2021 भी आपके जीवन में एक सुनहरा अवसर लेकर आ रहा है। बहुत कुछ बड़ा मुझे इसके अंदर दिख रहा है, क्योंकि जब राजयोग और धनयोग बनाने वाले ग्रह आपस में राशि परिवर्तन करें, जो कि देखिए बृहस्पति अगर यहाँ आपका नवांश में है तो यहाँ मंगल त्रिकोण में है, यहाँ मंगल केंद्र में है तो बृहस्पति त्रिकोण में है, यहाँ मंगल बृहस्पति केंद्र में है तो मंगल त्रिकोण में। केंद्र त्रिकोण, केंद्र त्रिकोण की जब स्थिति बार बार देखी जाती है तो कुछ भी बहुत बड़ा आपकी लाइफ में घटना घट सकती है। पॉजिटिव वे में बहुत अच्छा है। मैं तो ये समझता हूँ, मैंने कुछ दिन पहले भी एक हॉरोस्कोप देखी थी, उस व्यक्ति को अपने कार्यक्षेत्र में काम करते हुए राष्ट्रपति से सम्मान मिला था। तो वो कुछ ऐसी ही दशा थी। एक व्यक्ति केबीसी में जीता था, उसको भी ऐसा ही कुछ दशाएं थी। तो सर आपके लिए अगर देखा जाए तो आगामी समय बहुत अच्छा है, ईश्वर की कृपा आपको मिली हुई है। आप कोई ना कोई जीवन में, मैं यही समझूंगा कि जैसे जैसे आपका जीवन आगे चले, क्योंकि इतने अच्छे योग नहीं मिलते हैं, आप ज़रूर कुछ समाज से संबंधित, धर्म से संबंधित कार्य भी ज़रूर करें। ये आपके लिए, आपके पितरों के लिए, आपके बच्चों के लिए, इन सब के लिए बहुत अच्छी कंडीशन वाला मैटर है। मैं तो आपसे कहूँगा जितने भी वर्ष तक आप जिएं तो ज़रूर अपना जीवन का कुछ ना कुछ हिस्सा दान, पुण्य, कर्म, ट्रस्ट, इनमें ज़रूर लगाइएगा सर, सामाजिक सेवा में लगाइएगा, आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि ऐसी स्थितियां बार-बार जीवन में उत्पन्न नहीं होती हैं। अब बृहस्पति की महादशा, मंगल, मंगल के बाद आएगी बृहस्पति में राहु मार्च तेईस तक, तो सब स्थितियां अपने आप में बहुत बेहतर हैं। मैं आपसे यही कहूँगा कि आप अपने जीवन में नित्य प्रतिदिन हनुमान जी की उपासना एक तो ज़रूर किया करें, चाहे वो हनुमान चालीसा पढ़ें, चाहे बजरंग बाण पढ़ें, चाहे हनुमान अष्टक पढ़ें, चाहे सुंदरकांड पढ़ें, कुछ भी करें, लेकिन ऐसा करें ज़रूर। और अपने लिए एक पुखराज रतन जरूर पहने, सीधे हाथ की तर्जनी उंगली में श्रीलंकन का पुखराज पहने, यानी श्रीलंका की माइंस ओरिजिनल और सर्टिफाइड होती है, hundred percent authentic, non treated, non heated piece होते हैं, वो पहनिएगा। आप चाहें तो हमसे भी प्राप्त कर सकते हैं। और अपनी तर्जनी उंगली में पुखराज अवश्य पहनिएगा। बस दो चीज़ आपको करनी है, पुखराज पहनना है और रोजाना हनुमान जी की पूजा आपको करनी है। बाकी हॉरोस्कोप देखकर मुझको काफ़ी अच्छा लगा। अच्छी हॉरोस्कोप में मैं ऐसी गिनती करता हूँ। आशा करता हूँ मैं आपकी सभी ग्रहों के सभी बारे में मैंने आपको बताया, जो बातें मैंने आपको बताई उनको ध्यान रखिएगा। स्थिति बहुत अनुकूल है, ईश्वर आपको सुख शांति समृद्धि प्रदान करे, ऐसी मेरी भी प्रार्थना है। नमस्कार।